क्या आपका बेबी बहुत ही दुबला पतला कमज़ोर है, या तो फिर खाना ठीक से नहीं खाता है, या तो फिर आपका बेबी के अंदर कैल्शियम का कमी है, तो ये फूड आपके लिए है। Hello friends, welcome to back my channel. आज मैं फिर से आपके छोटे छोटे नन्हे मुन्ने बच्चों के लिए बहुत ही हेल्दी एंड वज़न बढ़ाने वाली रेसिपी लेके आई हूँ। इसे खिलाने से बेबी का वज़न तेज़ी से बढ़ेगा, साथ में हड्डियाँ मजबूत होंगी। तो चलिए इस हेल्दी सी फूड को बनाना चालू करते हैं। इस हेल्दी सी रेसिपी को बनाने के लिए यहाँ पे मैंने दो चम्मच पोहे को अच्छे से वॉश करते हुए यहाँ पे एक घंटा पहले भिगो के अच्छे से रख लिया था। अब यहाँ पे हम एक गाजर लेंगे, इसका ऊपर का छिलका निकालते हुए अच्छे से वॉश करते हुए इसे लेंगे और इस तरह से ग्रेटर का हेल्प से पूरा गाजर को हम ग्रेट करते हुए एक प्लेट में इस तरह से निकाल लेंगे। गाजर का क्वांटिटी आप कम या ज़्यादा करके ले सकते हैं बेबी का डाइट का अकॉर्डिंग। अब यहाँ पे गैस ऑन करते हुए हमें पेन को बिठा देना है और अच्छे से हीट कर लेना है। और पेन का अंदर में डायरेक्टली हम यहाँ पे ग्रेटेड गाजर को ऐड करेंगे, साथ में एक पीस काजू का लेंगे और एक यहाँ पे छिलका उतारा हुआ भिगा हुआ बादाम को लेंगे और चार से पाँच पीसेस यहाँ पे किशमिश को लेंगे जो हमने पहले से भिगो के रखा था, और दो पिस्ता का लेंगे और एक खजूर का गुठली निकालते हुए उसे भी ऐड कर देंगे। साथ में आधा ग्लास लगभग पानी ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्सअप करते हुए हमें ढकते हुए लगभग चार से पाँच मिनट अच्छे से कुक कर लेना है। तो यहाँ पर हमने गाजर को यानी कि सारे ड्राई फ्रूट्स और गाजर को लगभग चार मिनट हमें अच्छे से ढकते हुए कुक कर लिया था। तो यहाँ पे गाजर अच्छे से सॉफ्ट हो के कुक हुआ है और सारा ड्राई फ्रूट्स भी अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। गैस का फ्लेम को ऑफ कर देंगे और सारा यहाँ पे सामग्री को ठंडा होने देंगे। और यहाँ पे जितने भी सामग्री है ठंडा हो चुका है, उससे पहले हमें मिक्सी जार का अंदर में भीगा हुआ पोहे को मिला देना है। और साथ ही में जो भी हमने सामग्री को बॉईल करके रखा था इसे भी इसी के अंदर में ऐड कर देना है। और इसे उबाला हुआ पानी है ना, इसे फेंकना नहीं है, इसे में ऐड करते हुए अच्छे से पीस लेना है। तो यहाँ पे हमने सारा सामग्री को प्यूरी का फॉर्म में ला लिया है। अब पेन का अंदर में इस सामग्री को डायरेक्टली ऐड कर देंगे पेन के अंदर में, और इसके अंदर में अभी हम ऐड करेंगे काउ मिल्क। अगर आपका बेबी काउ मिल्क यानी बेबी मिल्क ज़्यादा पसंद करता है तो इस फूड को आप मिल्क से तैयार कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप पानी से भी बना सकते हैं। मिल्क ऐड करने के बाद में अच्छे से इस तरह से मिक्सअप कर देंगे।
सारा प्यूरी को हमने अच्छे से मिक्सअप कर दिया है और ज़्यादा हेल्दी बनाने के लिए अब इसके अंदर में हम ऐड कर देंगे एक चम्मच बराबर घी। घी ऐड करने के बाद में गैस ऑन करते हुए सारा प्यूरी को हम पकने के लिए बिठा देंगे। लगातार इसे हमें लो टू मीडियम फ्लेम में कंटिन्यू तीन से चार मिनट अच्छे से कुक कर लेना है। तो यहाँ पे हमने पकाते हुए सारा फ़ूड को तीन से चार मिनट हो चुका है और देखते देखते ये गाढ़ा फॉर्म में आने लग चुका है।
अब हम गैस का फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और सारा फ़ूड को ठंडा होने देंगे। फ़ूड का कंसिस्टेंसी आप अपना बेबी का अकॉर्डिंग गाढ़ा या तो फिर पतला बनाकर रेडी कर सकते हैं। तो लीजिए अब हमारा हेल्दी फ़ूड बनके बिल्कुल तैयार है। देखा ना आपने इसे बनाना कितना आसान है, झटपट से कम समय में इतना ज़्यादा हेल्दी फ़ूड बन के तैयार है। इसे खिलाने से बेबी का हड्डियाँ मजबूत होंगी और कैल्शियम के कमी को भी ये पूरा करेंगी और साथ में आँखों की रोशनी तेज होंगी, स्किन चमकदार बनेगी और साथ में बेबी का वज़न भी तेज़ी से बढ़ेगा और ये स्वाद में भी बहुत ही लाजवाब है। तो ये हेल्दी सी फ़ूड को आप भी अपने बच्चों में एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। डियर पेरेंट्स, आज का रेसिपीज आपको कैसा लगा आप अपना फीडबैक ज़रूर दें। आपका फीडबैक का मुझे इंतज़ार रहेगा। ऐसे न्यू और हेल्दी रेसिपी सबसे पहले पाने के लिए मेरे चैनल को subscribe ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को share करें और लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें।